त्योहारों के बीच कोविड संक्रमण के फैलने का अंदेशा प्रशासन ने जताया था, लेकिन पिछले तीस दिनों में तीसरी मर्तबा Nagpur जिले में एक भी संक्रमित नहीं मिला है। दीपावली के नजदीक कोविड संक्रमित शून्य होना शहरवासियों के लिए राहत भरी खबर है। हालांकि प्रशासन ने नागरिकों से नियमों का कड़ाई से पालन करने की अपील की है। Nagpur जिले में गुरुवार को एक भी संक्रमित नहीं मिला। कुल संक्रमितों की संख्या चार लाख तिरानवे हजार चार सौ चौंतीस, जबकि मृतकों की संख्या दस हजार एक सौ इक्कीस पर स्थिर बनी हुई है। कोरोना की दूसरी लहर में Nagpur जिले में संक्रमण ने हाहाकार मचा दिया था। अप्रैल महीने में सर्वाधिक मरीज मिले और मौतें हुई, लेकिन जून महीने के बाद संक्रमण और मौतें घटने लगी। उनतीस सितंबर और पंद्रह अक्टूबर को शून्य मरीज मिले। गुरुवार अट्ठाईस अक्टूबर को गुरुवार को फिर से शून्य मरीज मिले। जिले में आज दो हज़ार आठ सौ उनतीस नमूने जांचे गए। इसमें शहर के दो हज़ार पचानवे और ग्रामीण के सात हज़ार चौंतीस नमूने हैं। पिछले आठ दिनों से दस से कम संक्रमित मिल रहे हैं। वर्तमान में कोविड के चौंतीस सक्रिय मरीज हैं। इसमें शहर के तीस और ग्रामीण के चार संक्रमित हैं। बुधवार सत्ताईस अक्टूबर को हिंगना निवासी तिरपन वर्षीय महिला का कोरोना से निधन हो गया। स्वास्थ्य विभाग ने मरीज को ग्रामीण का बताया, लेकिन महिला गढ़चिरौली जिले की निवासी है। तबीयत खराब होने से वह हिंगना आई थी। वहां के एक निजी अस्पताल में महिला का इलाज चल रहा था। उपचार के दौरान उनकी मौत हो गई। महिला को कोरोना के अलावा थायराइड सहित कई बीमारियां थीं।